10 मार्च 2012 की जुबै यूक्रेन के मिकलैव शहर में रहने वाला एक आदमी अपने घर पर उठा क्योंकि अब उसे जल्दी ही अपनी नौकरी के लिए निकलना था फ्रेश होकर खाना पिना खाकर जैसे ही वो अपनी गाड़ी पर पहुँचा उसने गाड़ी स्टार्ट करने की कोशिश करी बट उसकी गाड़ी स्टार्ट ही नहीं हुई अब क्योंकि वो बहुत ज़रा जल्दी में था और किसी साधन का वेट नहीं कर सकता था तो उसने सोचा क्यों ना वो पैदल ही चला जाए आज ओफिस भाग भाग कर थोड़ा सा अब जैसे ही उसने वो रोने के वाज सुनी अब उसको एक तरफ ओफिस भी जाना था बट उसने सोचा कि क्यों न वो एक बर अंदर जाक कर देग ले क्या पता किसी को मदद की जरूर थो और जैसे ही उसने अंदर छांक कर देखा इसके बाद एक इतनी दिल दहला देने वाली घटना सामने आई यकीन मानिये ना सिरफ यूक्रेन बलकि पूरे दुनिया के अंदर इस घटना का विरोध किया गया पूरा देश यूक्रेन इस घटना की वज़े से सड़कों पर आ चुका था और यकीन मानिये ये इतना जारा दुखदाई है इतना जारा भायंगर टॉर्चर इसके अंदर हुआ जो मैं आपको यहां दिखा तो नहीं सकता बट हाँ उस चीज की imaginary representation मैं आपके mind में जरूर बना दूँगा यकीन मानिये ये इतना जारा दुखदाई था कि मुझे जब इसके बारे में पता चला और जब मैंने इसके बारे में लिखा तो मेरी आखों में आसू थे मुझे इस वीडियो के ऊपर कोई like वाइक नहीं चाहिए मन करे आपका करना नहीं करे तो मत करना कोई इशू नहीं है बट इस वीडियो को पूरा देख कर जाना इस पूरी घटना को समझने के लिए हमें युक्रेन देश के लच शहर में जाना पड़ेगा और दिन था 11 अक्टूबर 1993 का जब इसी लच शहर के एक चोटी से गाउं में ओकसाना नाम की बच्ची का जन्म हुआ लेकिन ये बच्ची अपनी किसमत में कुछ और ही लिखवा कर पैदा हुई थी जैसे ही इसका जन्म हुआ उसी टाइम पर इसके मा टैटियाना और इसका पिता जिसका नाम अभी तक नहीं पता चल पाया इन दोनों के बीच में तलाक हो चुगा था और सिरफ इस बात पर क्योंकि ये दोनों बहुत जारा दारू वगयरा पिया करते थे बहुत जारा नशे पते फूक रहे थे इन दोनों के आपस में बनी नहीं और जैसे ही ओकसाना का जन्म हुआ इन दोनों ने आपस में तलाक ले लिया अब क्योंकि टटियाना अकेले तो गिरफतार भी कर लिया गया उसको चौरी और ये स्मगलिंग के आरोप में जेल भीज दिया गया और टटियाना के अंदर जाने के बाद बेटी ऑकसाना की देखबाल उसके दारादादी ने करी बट देखबाल करते करते ऑकसाना बड़ी हो चुकी थी उसका स्कूल मैडमिशन करवा दिया गया बट फस्ट कलास से ही ओकसाना ने अपने क्लासमेट्स अपने टीचर्स का समान चुराना शुरू कर दिया जो माँ वाली आ दोते थी वो ओकसाना के अंदर आ चुकी थी बट थर्ड गरेड़ तक आते हैते स्กूल वाले और सबी क्लासमेट, सभी टीचर, सब परिशान हो चुके थे उसे तो उन सभी ने मिलकर ऑक्साना के दारा दादी को बताया कि ऐसी ऐसी बात है जिसके बाद ऑक्साना के दारा दादी ने ऑक्साना को एक बार्डिंग स्कूल में भरती करवा दिया मई 2003 तक आते आते ओक्साना ने इस बार्डिंग स्कूल से भी भागने की काफी बार कोशिश करी बट वो सफल नहीं हो पाई पता नहीं लोगों को ऐसा क्या दिख रहा था ओक्साना चोरी चकारी का काम करती है उनको पता था ओक्साना गलत काम भी करती है बट फिर भी ओक्साना के स्कूल के अंदर ओक्साना की काफी ज़रा पॉपलेरिटी थी सभी बच्चे उसे बाते करना चाहा रहे थे सभी लोग उसके साथ बैठना चाहा रहे थे खैर ओक्साना की उम्र अब 18 साल की हो चुगी थी उसका स्कूल पुरा हो चुगा था और उसके आगे उसको पढ़ाना दारा दादी के बस की बात नहीं थी उनके पास भी कुछ खास पैसे नहीं थे जिससे वो आगे की पढ़ाई कंटीनू करवा पाएं और बाद में उसे घर में ही रहने के लिए कहा गया बट घर में रहते र दिया और इस तरीके से वो दारू पी रही थी की पूरा पूरा दिन पूरी-पूरी रात भंड रहती किसे को भी इस बात की भनक तक नहीं डग रही थी की ऐकसाना इतना कुछ जेल रही है बढ़ किसी को बता नहीं रही अब दारू के लगी कि ना सिर्व उपने गाउं में रहते हुए बलकि आसपास के बड़े शहरों में भी वो अपने दोस्तों के साथ दारू पीने के लिए जाने लगी अब क्योंकि वो जैसे जैसे बड़े बड़े शहरों में जाती जा रही थी तो वहां पर रात को जो भी लोग उसे दारू पीने के लिए मिलते वो उसके दोस बन जाते और अगली बार वो फिर से उसे दारू बिने के लिए बुलाते यहां से ओकसाना फिर अपने गाउं से छोड़ कर बड़े बड़े शहरों में जाती और ऐसे ही दिन आ चुगा था 9 मार्च 2012 का जब दोपहर के टाइम पर अपने घर पर ही अपने दादा दादी के तब उसने कहा बिल्कुल मैं करूंगी मैं अभी कोई अपना बहाना दादादी को लगाती हूं और रात होने से पहले मैं तुम्हारे पास पहुँच जाओंगी फिर अराम से दारू पार्टी करेंगे शाम होते होते ओकसाना मिकलेव शहर के बिल्कुल बीचो बीच बने फिश बार कैफे में पहुँच चुकी थी उसकी दोस्त भी जल्दी ही यहां आने वाली थी और सबी बैट करब दारू वगेरा पीने वाले थे औकसाना इस बार के अंदर पहली बार नहीं आई थी बलकि वो पहले भी कई बार इस बार के अंदर आकर दारू वगेरा पी चुकी थी अपने दोस्तों के दाथ पार्टी कर चुकी थी इतनी बार वो यहां पर आई थी कि बार टेंडर जितने भी इस बार का स्टाफ था वो सबी ऑकसानों को बाई फेस बाई नेम जान रहे थे तो जैसे ऑकसाना अंदर आई उसके दोस्त भी जल्दी ही वहाँ पर आ चुकी थी यह अभी दो तीन लड़कियां मिलकर International Women's Day सेलिबरेट करने वाले थे और इस दिन इन्होंने सोचा था कि वो आज जारा दारू नहीं पिएंगे बेचाकाज Women's Day है बट फिर भी हम जारा दारू नहीं पिएंगे हम खुद को होश में रखेंगे बस जितना हो सके हम इस पार्टी का एंजोई लेंगे तो बिल्कुल ऐसा ही कुछ हुआ जल्दी उसके दोस साइद सबने बैटकर वहाँ एक एक बियर का कैन लिया और बियर का कैन पीते ही ओकसाना की सभी दोस वहाँ से जा चुकी थी बट ओकसाना अभी भी इसी कैफे के अंदर बैटे थी रात के दस बजे के आसपास का टाइम हो चुका था दस बजे इस कैफे का दर्वाजा एक बार फिर से खुला तीन लड़के अब अंदर आए और ये तीन लड़के ओकसाना के लिए जाने पहचाने से थे जी हाँ ओकसाना जब भी पार्टी करने आती थी तो कई बार उसे इसी कैफे के अंदर तीनों लड़के बैटे वे दिखते थे अब आपको भी पता है कि इस तरीके की जगे पर जाने से एक दूसरे से जान पहचान जल्दी ही हो जाती है अब आप किसी को दारू बीते वे देख लेंगे या फिर वो आपको देख लेगा तो आप उसकी तरफ हाँ कर लेंगे तो वो भी आपकी तरफ हाँ करेगा और इसी तरीके से बाते आगे बढ़ जाती हैं तो जैसे ये तीनों लड़के है इन्हों ने देखा कि औकसाना अकेली बैटी हुई है और इन तीनों ने जान बुच कर औकसाना के बराबर वाली टेबल पर ही अपना सारा ताम जहम रख दिया जो अपने साथ वो बाहर से दारू वगयरा लेकर आये ते वो सारी भी और अभी भी जो ओर्डर करने वाले थे वो सभी इसी टेबल पर आने वाली थी औकसाना साइड में अकेली बैटी हुई तो जैसे ही ये तीनों लड़के उसकी तरफ देखने लगे औकसाना ने भी पलट कर उदर देखा और इन सबी के बीच में हाइए और इन तीनों ने सामने से औकसाना को ओफर किया कि तुम हमें जोइन कर सकती हो हम तुम भी यहाँ पर बैट कर पीने वाले हैं तुम भी पी सकती हो अब ओकसाना पहले से इन तीनों लड़कों को जानती थी इनको देखा हुआ था तो ओकसाना ने मना नहीं किया उसने अपनी कुरसी उठाई उनकी टेबल के साइड में लगा ली और वहीं पर बैठ चुकी थ वो जैसे ही नया पैक बनाते तो सिद्धा ओकसाना की तरफ रखते उसका पैक बहुत जड़ा हैवी होता खुद लवली लवली लेते बट यहां ओकसाना दड़ा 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 दड़ पैक लगाये जा रही थी उपर से उसने ब्रैंड वगेरा भी चेंज कर दिया अलग पैटे हुए थे उन्होंने उकसाना को नोटिस करना शुरू कर दिया और वो सिदा उटकर बार्टेंडर के पास गए और बोलने लगे कि देखो यार तुम्हारी एक कस्टमर है ये इन तीनो लड़कों के साथ है वैसे तीनो लड़कों अकेले आये थे बट इन्होंने इसक बार मैकसीम से बात करी कि देखो तुम्हारे साथ जो ये लड़की आई हुए इसने जारा दारों पी ली है कहीं इधर ही फैल ना जाए कहीं उल्टी उल्टी ना करते तुम इसका ध्यान रखना मैकसीम ने कहा तुम बिल्कुल भी टेंचन मतलो ये मेरे साथ आयु ही है मैं इसका ध्यान रखना मैं इसको अपने साथ अपने घर भी ले जाओंगा जब इन तीनों लड़कों को लगा कि हाँ अब ऑकसाना अच्छे से नशे में हो चुकी है उसको कोई अता पता नहीं है उसकी हालत का तब इन तीनों ने ऑकसाना को साथ लेकर इस बार से एक्जिट नहीं गया बजाए अपने अपार्टमेंट में जाने के ये सीधा अपने माता पिता से मिलने के ले गया क्यों क्योंकि इनका प्लैन था कि जादा से जादा लोग मैकसिम को उस रात देख ले ताकि आने वाले टाइम पर ये उसके सुबूत बन सगे कि हाँ हमने तो उस रात मैकसीम को देखा था मैकसीम को इस बात का अच्छे से अंदाज था कि उसको बस थोड़ा बहुती सपोर्ट चाहिएगा पबलिक का इसके अलावा तो उसके पिता के पास अंधा पैसा है उसके पिता की अंधी पहुँच है सरकार के अंदर तो यहाँ पर उसको कोई भी दिक्क तो इसमें खुद डारेक्टर था और यह कंपनी अलगलग स्कूलों में अलगलग कॉलिजिस में एनर्जी एक्विप्मेंट्स पहुँचा रही थी और ऐसे ही एक दिन यह मैकसीम जब ऑकसाना के स्कूल के अंदर वो एनर्जी एक्विप्मेंट्स पहुँचाने के लिए तब उसने पहली बार ऑकसाना को देखा था और तबी से वो ऑकसाना को अप्रोच करने की कोशिश कर रहा था बट उसे डर था कि कहीं ऑकसाना उसे मना ना कर दे और इसी चीज़ का वो बदला भी अब अपने मन में लेकर बैठा हुआ था यह किस टाइप का बदला हुआ अकसाना को लेकर पहुँच चुके थे सीधा वो ऑकसाना को मैकसिम के बैडरूमे लेकर गए वहीं बैट पर लिटा दिया और खुद उसका दरवाजा बंद करके बाहर लीविंग हॉल में बैठ चुके थे वो वेट कर रहे थे कि कब मैकसिम आएगा और बताएगा कि आगे सोच कर देगे मिलकर तिनों ऑकसाना का बलात करने वाले थे तिनों एक साथ उसी बैडरूम में गए जहां ऑकसाना सो रही थी और एक के बाद एक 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 रिपीटिड ली ना सिरफ तिनों एक एक बार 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 वो यहां ऑकसाना का रेप करते जा रहे और इस टाइम पर ऑकसाना को कोई अता पता नहीं था कि आखिर उसके साथ क्या हो रहा है। अकसाना के मूँ के ओपर हाथ रख लिया बट ऑकसाना ने अपने दोनों हाथों से उसके हाथ अटाए और जोर जोर से चिलाना शुरू कर दिया। अकसाना चिलाय जा रही थी। इसी डर की वज़े से येवन ने अपने दोनों हाथों से अकसाना का गला पकड़ा और उसको तब तक इतनी जोर से दबा कर रखा जब तक अकसाना की सांसे बंद नहीं हो गई। अकसाना बिल्कुल ठनी बढ़ चुकी थी। येवन को लगा कि हाँ अकसाना मर चुकी है और हद तो तब हो गई जब देखिये ये येवन अभी भी नहीं रुका उसने बलातकार पूरा किया। उसने खुद को पूरा सैटिस्फाई किया तब जागर वो इस कमरे से बाहर निकला बाहर मैकसिम और आटम बैठे हुए थे और उन दोनों को जाकर बताया कि मैं जब कर रहा था तब ये ऑकसाना जाग गई और ये चिलाने लगी थी तो मुझे बहुत ज़ारा डर लगने ल लोकेशन देखकर आओ जहाँ पर हम इसकी बोडी को डिस्पॉज कर सकते हैं और मैं हाँ पर रहकर ही सोचता हूँ कि आखिर इसके साथ क्या किया जा सकता है मैकसिम के दोस्त येवन और आटम दोनों इस फ्लैट से बाहर निकले नीचे उनकी काड़ी कड़ी थी काड़ी उ कर तैयार नहीं थी वहाँ पर एक डेंटल क्लीनिक खोला जाना था बट वो काम कभी पूरा ही नहीं हो पाया और इस बिल्डिंग की तलाश इनकी पूरी हो चुगी थी कि हाँ इसी के अंदर आकर हम इस लाश को डम कर सकते हैं और यह हमारे फ्लैट से जारा दूर भी नहीं है जारा लाने में किसी को पता भी नहीं चलेगा चुपके से यहां डाल कर गायब हो जाएंगे यह दोनों लोग वापिस मैकसिम के पास गए मैकसिम को जाकर बताए कि हम ऐसा कुछ करने वाले हैं हम इनको लोकेशन दिक गई है और वहां जाकर हम इस लाश को डम कर सकते हैं तब ही ये तीनों वापिस अंदर गए, औकसाना अभी भी बैट पर बद हवास शालातों में पड़ी होई थी, लेकिन आपके अशर्या के लिए मैं यहां बता दू कि औकसाना अभी भी मरी नहीं थी, वो जैसे ही ये तीनों अंदर गए, औकसाना ने एक गहरी सांस भरी और जैसे ये चीज इस Yavin ने देखी येवन को इतना जारा गुसा आया कि साइड में ही लेंड लाइन जो फोन पड़ा हुआ था उसकी वायर उसने निकाली और उसी वायर को Aksana के सिर के नीचे से दो बार निकाल कर इतनी जोर से खीचा कि Aksana की एक वार फिर से सांसे रुख चु वो तकीए के कवर उसके मूँपर और पैरों के अंदर डाल दिये और उसके उपर से उन्होंने वो ब्लैंकेट लपेट दिया और इसी ब्लैंकेट को अब बाहर लिविंग हॉल में लेकर आए तिनों ने चुपके से उस फ्लैट का दरवाजा कुला फ्लैट से बाहर निकलते ह सिदा लिफ्ट के साहरे नीचे आये नीचे उनके साथ अभी भी आकसाना की लाश थी गाड़ी को ही मैञिम उस लिफ्ट के पास लेकर आया और लिफ्ट के पास खढ़े कड़े ही उसने गाड़ी की डिगिए खौली और इन दोनों यानि की एवन और आटम योगिया बाहर निकाला और उपर लेकर जाने लगे उनका ये प्लैन था कि ये लाश लोगों तक तो आज नहीं तो कल पहुंच जाएगी बट जितनी जारा लेट पहुंचेगी उतना जारा फायदा है उनके लिए कि ये सुबूत सारे मिट जाएंगे लोग भूल जाएंगे कि आकर उसके सा बट घूमते घूमते ही दो लोगों ने जो वो ब्लैंकेट पकड़ा हुआ था उसके अंदर लाश दी तभी वो लाश इस ब्लैंकेट से फिजल कर नीचे की तरफ गिर गई और जैसे ही गिरी इन तिनों को फिर से गुसाया कि ये लाश इनको फिर से अब लपेटनी पड़ जिसके बाद इनोंने वापिस उस लाश को उठाया ब्लैंकेट में लपेटा और अब की बार तो ये चीज़ इनको कंफर्म हो चुकी थी कि हाँ ओकसाना मर चुकी है क्योंकि अगर वो नीचे गिरती और उसको दर्द होता तो वो आवाज आती उसकी वो रोती वो चिलाती बट उसने कोई अवाज नहीं करी वो कंफर्म हो चुके थे कि अब डेथ हो चुकी है जिसके बद वो वो वापिस ले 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 घूमने लगे तब ही वो इस बिल्डिंग के बिल्कुल टॉप फ्लोर पर गए वहाँ एक खाली सा एक गड़ा सा बना हुआ था उपर फ् वो गए नहीं उन्होंने सोचा कि क्यो ना क्यो ना हम इस पूरे कच्रे के धेर को ही आग लगा दें तो कितना अच्छा होगा ये लाश यहीं पर जल जाएगी किसी को पता ही नहीं चलेगा कि आखर यहां क्या हुआ कोड़े में तो आग वैसी भी लगती रहती है कोई इस सीनों ने उस टाइम पर कोड़े के अंदर आग लगा दी बट क्या आप इस बात पर इश्वास करेंगे कि जिस टाइम पर यह आग लगाई गई थी उस टाइम पर बेचारी ओकसाना जिंदा थी जिंदा ही एक इनसान को बार्बी क्यों आपने देखा होगा जो आग के ओप पर हम कोई भी टीका आप सोन ले ओ पनी टीका जब हम आग के ओपर वो उसको बूनते हैं वो सीक के अंदर डाल कर बिल्कुल ऐसा ही कुछ बेचारी ओकसाना के साथ अब होने वाला था जैसे उस आग ने तूल पगड़ा चारो तरफ आग लग चुकी थी बीच में ऑकसाना है बट इन तीनों ने एक बार भी चेक करना जरूरी नहीं समझा कि क्या ओकसाना जिंदा है या नहीं एक बार उसे हॉस्पिटल तो ले जाएं कम से कम लेकिन नहीं इन्होंने ज़स्टाग लगाई और इसी टाइम पर ओकसाना बिल्कुल बद हवास हालातों में अंदर इसका खून इतनी जोर से उबल रहा था कि उसका प्रेशर इतना चारा तेज हुआ कि उसको इंटरनल ब्लीडिंग शुरू हो चुकी थी अभी तक वो मरी नहीं थी लेकिन फिर भी उसके शरीर के अंदर इंटरनल ब्लीडिंग शुरू हो चुकी थी इस आग को लगाने के काफी जादा लंबे टाइम तक नहीं टिक थी प्लास्टिक के अंदर लगाई गई या काफी जादा लंबे टाइम तक नहीं टिक थी बट वो जलती तो ही फिर भी उसके अंदर काफी तारी लकडियां भी पड़ी थी और लकडि जलने के बाद आपको पता होगा वो अंगा और आने वाले 10 गंटों तक वो किसी तरीके से इस भयंकर गर्मी में भयंकर आग में खुद को बचा कर रखी हुई थी बेशक वो अंदर से क्या कुछ फील नहीं कर रही थी 10 गंटों बाद 10 मर्च 2012 का दिन आच चुका था सुबह हो जुगी थी और सुबह सुबह पूरा शहर अब जाग चुका था लोग अपने अपने काम दुन्दे पर जा रहे थे ऐसे ही एक आदमी पास का जो रहने वाला था वो अपनी गाड़ी स्टार्ट करने के लिए पहुंचा क्योंकि वह अब उसे अपनी गाड़ी लेकर अपने आफिस पर जाना था बट जैसी वो इस लावार इस बिल्डिंग को क्रोस कर रहा था तब ही उसने इस बिल्डिंग में ऊपर से किसी के रौने की आवाज सुनाई दी। जैसी इस आवाज को सुना उसने उपर की तरफ देखा एक बार तुसने इग्नॉर करने की कोशिश करी बट नहीं उसको फुलगा की हो सकता है किसी को उसकी जरूर तो और यह वाज बार बार आये जा रही थी जिहां आपने बिल्कुल सही सोचा यह वाज किसी और की नहीं बल जहां से आवाज आ रही थी और जैसी वो ऊपर गया उसने देखा कि आसवाज बुजी हुई आगे उसके अंदर से धुआ उट रहा है उसके बीच में कंबल लिप्टा हुआ पड़ा है और उसी कंबल के अंदर से कोई है वैक्ती जिसके हाथ दोनों बाहर निकले वे हैं औ बहुत जोर जोर से चिला रहा है वो थोड़ी उसके और पास गया उसने देखा कि ये तो किसी लड़की की यहाँ पर हालत कुछ ऐसी हो चुकी है उसने तुरंत पुलिस वालों को फोन किया वो बहुत ज़रा डर चुका था पुलिस वाले हमोके पर आए और ये देखने बताया कि उसका ये हाल किसी और ने नहीं बलकि मैकसिम आटन और येवन ने किया है उकसाना ने ये भी पुलिस वालों को बताया कि मैकसिम ने काफी बार उससे अपरोच करने की कोशिश करिये काफी बार उसको पैसे के बदले रातों को बुलाने की भी कोशिश करिया बट म मैंने हर बारू से मना किया और उसी चीज का शायद उसने बदला मुझसे लिया है। रात को हम सारे लोग इस बार में बैठे हुए थे वहाँ दारू बारू पी रहे थे और इन लोगों ने मुझे बहुत चारा दारू पिला दी और उसके बादे मुझे अपने घर ले कर गए वहाँ मेरे साथ यह सब कुछ किया। इसा कुछ कर सकता है और इतना कुछ होने के बाद भी कोई इनसान कैसे जिन्दा रह सकता है उसके गले के ओपर निशान है। अपते हुए अंगारों के ओपर पड़ी थी एक कंबल में लिप्टे हुए और वो कंबल भी खुद उसे जला ही रहा था। अकसाना जब पहली बार हॉस्पिटल में आई थी तब उसके माता पिता भी इस पूरी चीज़ की खबर सुनकर हॉस्पिटल में पहुँच चुके थे क्योंकि ये चीज़ वहां बहुत जल्दी वाइरिल हुई बहुत सारे न्यूस चैनल्स इस केस को कवर कर रहे थी और य बट दो दिन बीतने के बाद ही ऑकसाना की बचने की उमीद सिर्फ और सिर्फ आदा परसेंट रहे चुकी थी डॉक्टर्स ने जब प्रेस कॉन्फरेंस करी तो उन्होंने भी बताया कि 30 सालों के एक्सपिरियंस में उन्होंने ऐसा कुछ कभी नहीं देखा आम तोर पर पेट कर वो कंबल खुद उसे जला रहा था उसी वज़े से ऑकसाना की बोड़ी 55 परतीशत तक जल चुकी थी फिर भी ऑकसाना अभी तक जिंदा कैसे है ये चीज साइंस के बाहर है दस मार्च को ही ऑकसाना के बयानों के हिसाब से मैकसिम आर्टम और येवन को गिरफतार क आपको अब आएगा जी हाँ वहां की पुलिस वालों ने जो किया वहां की कितनी जारा करप्ट पुलिस थी और वहां का सिस्टम कैसा हो चुका था ये चीज़ आपको अब पता लगेगी जी हाँ पुलिस वालों ने इन तिनों को गिरफतार तो कर लिया था बट मैकसिम और येवन को अगले ही दिन जमानत के उपर छोड़ भी दिया गया फिस सिरफ उनको यही कहा गया था कि तुम शेहर से बाहर नहीं जा सकते बट उनको छोड़ दिया गया 11 मार्च के दिन जैसी लोगों को ये पता चला की तीन में से दो आरो पी तो बहर आराम से घूम रहे हैं इतना भयंकर क्राइम करके लोगों का गुसा फूट पड़ा ना सिरफ मेकलाइफ शेहर के अंदर बलकी ओल ओवर दा कंट्री लोग सड़को पर आ चुके थे अपने साने बड़े-बड़े हैं उनके पास पैसा बहुत मोटा है क्या सिरफ इसलिए उन दोनों को छोड़ दिया गया इस साइड सड़को पर अंदोलन चल रहा था उस साइड ये दोनों लड़के बहराराम से घूम रहे थे और हॉस्पिटल के अंदर बेचारी ओकसाना अपनी जिन्दगी से लड़ रही थी कभी भी मौद उसे अपने आगोश में ले सकती थी बट 12 मार्च 2012 के दिन डॉक्टर्स को ये महसूस हुआ कि हमें उसका एक पैर उल्टा पैर काटना पड़ेगा क्योंकि ये पैर सबसे ज़ादा जला हुआ है और इसी के वज़े से इंफेक् लोग यहां पुलिसवालों को सिर्फ यही डिमांड कर रहे थे कि यह तीनों जो लोग हैं जिननों लिए और उखता रह ठाब गदा सिर्फ किया है उन तीनों को पब्लिक के हुआले कर दिया जाए वही पब्लिक देखेगी इन तिनों के साथ क्या करना है इसके अलावा सैक्डो हजारो लोग सामने आए हर एक होस्पिटल में जो यह सारा रहे थे की औकसाना के शरीर में को खुन की कमई है तो वो सारा खुन उनके शरीर से लेजे बैक शरीर ले वो किसी भी का जांग पूरा करी तो हुँ पकजा रहे या बोहां लोग donation लेकर आए पैसा लेकर आए कि हाँ Oxana के इलाज में जितना भी खर्चा होगा वो सारा हम देंगे बट किसी तरीके से Oxana को बचाया जाए 15 मार्च के दिन सुबह सुबह Oxana की health और जारा गिर चुकी थी 15 मार्च के दिन ही सुबह सुबह बेचारी Oxana medically induced coma में जा चुकी थी 16 मार्च के दिन उसे एक medically specialized unit के अंदर shift किया गया वहाँ पर भी उसकी surgeries की गई भयंकर surgeries उसके शरीर पर की गई बट यहाँ पर उसकी हालत के अंदर कोई सुदार होने की उमीद दिखी नहीं रही थी फिर भी 14 दिन बीच चुके थे अभी भी लोग सडकों पर थे यहाँ 29 मार्च 2012 का दिन आ चुका था और यह वो दिन था जो finally बेचारी Oxana अपने इस जिन्दगी और मौत की जंग में हार गई उसके शरीर के अंदर multiple organs एक साथ fail हो चुके थे और इनी failure की वज़े से बेचारी Oxana की मौत हो जोगी थी Oxana के मरते ही लोगों के बीच में गुसा और जारा फूट पड़ा सारे लोग बस यही डिमांड कर रहे थे कि उन तीनों को जल्दी से जल्द सजा दी जाए या फिर उन तीनों को public के हवाले किया जाए बट पुलिस वालों के उपर भी सरकार का दबाव था क्योंकि सरकार ही इन तीनों के माबाप थे obviously इनके माबाप का बहुत बड़ा-बड़ा हाथ था बहुत मोटे पैसे इनके पास से अब जहां पैसे होते हैं नहां सरकार भी क्या करेगी अब آپ को भी बताइया कर्पशन हर जगे चलती है और कर्पशन यहांँ बी चल रही थी विचारी ऊक्सानः के अंतिम संसकार की तैयारियां शुरू की गई उसका शरीर अंतिम हालातों में हर जगे से कटा फटा हुआ था हर जगे उसके सरजरीज के निशान थे हर तरीके से डॉक्टर्स ने उसे बचाने की कोशिश करी बट वो नहीं बच पाई उसको वाइट ड्रेस के अंदर वाइट कॉफिन के अंदर लेटाया ग गरीबन सोच लीजे आप साथ आठ महिने के आसपास का टाइम बीच चुगा था इस टाइम पर फाइनली कॉट ने इस केस के अंदर सजा सुनाई जिसके अंदर यैवन को लाइफ इन प्रिजेंटमेंट सजा दी गई इसके लावा मैकसिम उसको 15 साल की और इसके लावा ये तो बस कुछी टाइम बाद बाहर आ जाएंगे बट क्या ही करें अब कोट कोट है उसके सब मानते हैं खेर इसके अलावा भी इन तिनों ने इस सजा के खिलाफ काफी बार अपील किया उसमें कहा गया कि हमारी सजा कम की जाए हम निर्दोश हैं ये है वो है सब कुछ कहा खेर ये तीनों अभी भी जेल के अंदर ही हैं अपनी सजा पूरी कर रहे हैं देखते हैं आने वाले टाइम में ये कब बाहर आते हैं जब भी बाहर आएंगे मैं आपको इस चीज़ का अपडेट मेरे इंस्ट्राग्राम पर जरूर दे दूँगा इसके लावा बहुत सारी आसी फोटोज हैं बहुत सारी ऐसी वीडियोज हैं बेचारी ओकसाना की जो मैं यहां पर आपको नहीं दिखा सकता अगर आपको वो देखनी है तो आप मेरे इंस्ट्राग्राम पर जाकर वहां प्रोड का चैनल है उसको जरूर जोइन कर लीज़ेगा साथी वहां मुझे फ धन्यवाद